दोस्तों, वर्ल्ड कप का सीज़न है और I am sure आप में से काफ़ी लोग अपना समय स्टेडियम में बिताना चाहेंगे, लेकिन स्टेडियम का जो फील है आप अपने घर पर ला सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, feel the thrill with boAt Aavante Bar 4100DA। देखते रहिए। ये जो soundbar है इसमें Dolby Atmos 3D audio technology use किया गया है और साथ में 300 watt RMS boAt signature sound output के साथ में आता है। अब सवाल ये आता है कि जो soundbar है ये आपको क्यों ख़रीदना चाहिए। देखिए, जो टीवी है इनकी जो पिक्चर क्वालिटी है ये काफ़ी हद तक इम्प्रूव हो चुकी है, लेकिन जो साउंड क्वालिटी है वो अभी भी स्टैंडर्ड टाइप का है, क्योंकि जो टीवीज़ हैं उनमें स्टैंडर्ड स्पीकर्स लगाए जाते हैं। लेकिन जब आप एक टीवी में soundbar लगाते हैं तो डेफिनेटली जो साउंड एक्सपीरियंस है वो एक अलग ही लेवल पर चले जाता है और ये जो चीज़ है आप इमीडिएटली नोटिस करने वाले हैं। लेकिन अगर soundbar के साथ में आपके पास एक सबवूफर होगा, जो एक्सपीरियंस है वो और भी एनहेंस हो जाता है। आपको होम थिएटर जैसा एक्सपीरियंस घर पर मिल सकता है। ये 3.1.2 चैनल soundbar है और बहुत सारे कनेक्टिविटी ऑप्शंस के साथ में आता है। चलिए सबसे पहले इसकी अनबॉक्सिंग कर लेते हैं। तो बॉक्स के अंदर ये है कुछ बुकलेट्स, ये वॉल माउंट के लिए है, ये कुछ केबल्स दिया हुआ है, ये है पावर कॉर्ड, वॉल माउंट के लिए कुछ स्क्रूज, ये है रिमोट। इसे यूज़ करके भी आप ये जो soundbar है इसे कंट्रोल कर पाएंगे। ये है सब वूफर और इसकी जो बॉडी है ये वुड की बनी हुई है और इसमें जो स्पीकर्स है वो ये देखिए यहाँ पर नीचे की तरफ दिया हुआ है। तो जब ये सब वूफर काम करता है तो जो वाइब्रेशन है वो आप जो फ्लोर है उस पर महसूस कर पाएंगे। सब वूफर से जो ऑडियो एक्सपीरियंस है वो एक अलग ही लेवल पर चले जाता है। होम थिएटर जैसा एक्सपीरियंस आपको घर पर मिलने वाला है। और यहाँ पर बैक साइड पर ऑन ऑफ का स्विच दिया हुआ है। ये है पावर इन के लिए, ये है सब वूफर इन पॉइंट और ये डीसी आउट पॉइंट दिया हुआ है। और ये है मेन soundbar, ये Dolby Atmos सपोर्ट के साथ में आता है। इस पर यहाँ पर फैब्रिक टाइप मटेरियल यूज़ किया गया है, क्वालिटी बहुत ही बढ़िया है। soundbar के पीछे ये कनेक्टिविटी ऑप्शंस दिया हुआ है, H D M I out, aux, H D M I, ये है यू एस बी, ये है aux in, coaxial, optical, S W out, मतलब कि जो सब वूफर है उसका जो एस डब्ल्यू इन है केबल के ज़रिए आपको यहाँ पर ये जो एस डब्ल्यू आउट है वहाँ पर कनेक्ट करना है। और ये जो डी सी इन है यहाँ पर सब वूफर पर जो डी सी आउट है अगेन केबल के ज़रिए यहाँ से यहाँ पर कनेक्ट करना है। वो मैं आपको करके बताऊंगा। जब कभी आप कोई साउंड सिस्टम खरीदने के लिए जाते हैं तो चैनल्स के बारे में आपने सुना होगा, मेंशन किया होता है 2.1, 3.1, 5.1 वगैरह वगैरह। तो इसका मतलब क्या है? 2.1 का मतलब होता है दो चैनल प्लस एक सब वूफर, मतलब कि दो स्पीकर्स प्लस सब वूफर। और 3.1 मतलब कि तीन स्पीकर्स, तीन चैनल्स और एक सबवूफर। लेकिन ये जो बोट का स्पीकर है इसमें 3.1.2 चैनल है। इसका मतलब क्या है? थ्री का मतलब तीन स्पीकर्स, थ्री चैनल्स, पॉइंट वन का मतलब एक सबवूफर जो कि आपने देख लिया, और ये जो पॉइंट टू है, एक्स्ट्रा पॉइंट टू एंड में, इसका मतलब है कि दो टॉप फायरिंग स्पीकर्स है इसमें। तो बेसिकली तीन में से दो टॉप फायरिंग स्पीकर्स है, जो कि सराउंड sound experience के लिए काफ़ी काम में आता है। soundbar जब आप इंस्टॉल करते हैं टीवी के साथ में, तो जो पोजीशन है ये भी मैटर करता है। वैसे ज़्यादा करके जो soundbar है ये टीवी के नीचे आपको पोजीशन करना है। अगर आप चाहें तो वॉल माउंट कर सकते हैं या फिर इसे यूँ ही टेबल पे रख दीजिए। और ये जो सबवूफर है इसे आप लेफ़्ट या राइट साइड पर रख सकते हैं। और बेस्ट रिजल्ट्स के लिए जो सबवूफर है इसे आप ज़मीन पे रखिए, क्योंकि ये जो सबवूफर है इसके नीचे ये स्पीकर है और जब ये स्पीकर काम करता है तो जो वाइब्रेशन है वो ज़मीन के माध्यम से आप पूरे रूम में फील कर पाएंगे। एक्सपीरियंस एकदम अमेजिंग लेवल का होता है। तो इस चीज़ का आप ध्यान रखिए, ये जो सबवूफर है इसे टेबल पर मत रखिए। चलिए इसका सेटअप कर लेते हैं। ये जो केबल आप देख रहे हैं, इस प्रकार का जो पिन है ये यहाँ पे जाने वाला है सबवूफर इन, और इसका जो अगला पॉइंट है ये जाने वाला है सबवूफर आउट, जो soundbar है इसमें। यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने पावर कॉर्ड को कनेक्ट कर दिया है। तो जो पावर है वो इस सबवूफर को जाने वाला है और यहाँ से हमें पावर इसमें भी देना है। तो उसके लिए ये जो केबल दिया हुआ है, ये देखिए इस प्रकार का डीसी केबल, इसे आपको यूज़ करना है। तो इसमें से एक केबल यहाँ पे जाने वाला है इस डीसी आउट में, और जो दूसरा कनेक्टर है वो यहाँ पर जो soundbar में डीसी इन का ऑप्शन है उसमें जाने वाला है। वैसे तो इसमें बहुत सारे कनेक्टिविटी ऑप्शंस हैं, लेकिन मैं एचडीएमआई पोर्ट के ज़रिए टीवी के साथ में कनेक्ट करने वाला हूँ। एचडीएमआई केबल बॉक्स में नहीं दिया हुआ है, लेकिन मेरे पास है तो मैं वो यूज़ करने वाला हूँ। तो जो soundbar है इसे मैंने कनेक्ट कर दिया है। वैसे जो soundbar है ये काफ़ी एलिगेंट लग रहा है। ये देखिए यहाँ पर मैंने एचडीएमआई केबल कनेक्ट किया हुआ है और ये जो soundbar है इसके साइड्स में बटन दिया हुआ है, इसे भी यूज़ करके आप इसे कंट्रोल कर पाएंगे। यहाँ पर डिस्प्ले है जहाँ से आपको आइडिया मिल जाता है। मैं फ़िलहाल ये जो रिमोट है ये यूज़ कर रहा हूँ। इससे जो वॉल्यूम है इससे मैं कम या ज़्यादा कर रहा हूँ, प्लस जो ट्रेबल है उसे मैं एडजस्ट कर सकता हूँ मेरा जो रिक्वायरमेंट है उसके हिसाब से। बेस को भी मैं एडजस्ट कर सकता हूँ। ये देखिए कुछ प्रीसेट्स हैं, इक्वलाइजर्स, जैसे मूवी है, न्यूज़ के लिए, म्यूज़िक के लिए, तो आप इन्हें सेलेक्ट कर सकते हैं। इनके अलावा अगर आपको ब्लूटूथ के ज़रिए पेयर करना है तो वो ऑप्शंस भी अवेलेबल हैं। जो इनपुट ऑप्शन है उसे यूज़ करके आप ये देखिए इस प्रकार से जो इनपुट सिलेक्शन है उसे चेंज कर सकते हैं। फ़िलहाल मैं आग पे रखता हूँ। मैं ये वीडियो प्ले कर रहा हूँ, इससे आपको अच्छा आइडिया मिल जाएगा कि ये जो soundbar है इसकी sound क्वालिटी कैसी है।
I was sure that it'd be easier to clear you from my mind. It will fade the bombs. Bomb, bomb, bomb. The situation got upset when I stepped on a enemy thorn. I did it to my share. Lie heavy, had to break free from the minefield that you were. Bomb, bomb, bomb. You let it burn, step on the fuse. The tables turned, the screws were loose. I guess you had life. I watch you fall out from the window, take a bad trip to the ground. Ooh. And feel the pleasure, see the pressure just before you break a bone. Ooh. You're reflecting, I'm deflecting, burning tires to.
तो sound quality बहुत ही बढ़िया है, बेस भी मुझे काफ़ी बढ़िया लगा, प्लस जो वोकल्स है ये बहुत ही ज़्यादा क्लियर है। मूवी वॉचिंग के लिए काफ़ी बढ़िया ऑप्शन है और इसका जो वॉल्यूम है ये काफ़ी लाउड है। मैंने फ़िलहाल एट पे रखा हुआ है, इस रूम के लिए काफ़ी है। सबवूफर को मैंने यहाँ पर लेफ्ट हैंड साइड पर प्लेस किया हुआ है, अगर आप चाहें तो लेफ्ट या राइट साइड पर प्लेस कर सकते हैं। वैसे boAt के बहुत सारे sound bars market में अवेलेबल है, अलग-अलग मॉडल्स के अलग-अलग स्पेसिफिकेशंस के साथ में, और उनका प्राइसिंग भी अकॉर्डिंगली चेंज होने वाला है। तो आपका जैसा रिक्वायरमेंट होगा उसके हिसाब से आप boAt के किसी भी soundbar के लिए जा सकते हैं। ये जो स्पेसिफिक मॉडल है four one double zero D A, ये अमेज़ॉन पर अवेलेबल है और इसका प्राइसिंग है सेवनटीन ट्रिपल नाइन। लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, देखते रहिए।